हर हर mahadev. भगवान भोलेनाथ की कृपा सब पे बनी रहे। शिव पुराण के अनुसार सावन में ही समुद्र मंथन हुआ था, जिसमें शिवजी ने विषपान कर समस्त सृष्टि की रक्षा की थी। लेकिन इस हलाहल विष के कारण वह असहज हो गए। उनके गले में असहनीय दर्द उठा। विष के प्रभाव को कम करने के लिए सभी देवी देवताओं ने उन्हें जल अर्पित किया था। यही वजह है कि सावन में शिवलिंग का जल अभिषेक करने का विधान है। सावन में शुभ तिथियों पर शिवलिंग पर जलाभिषेक किया जाए तो व्यक्ति के सारे दुख, दोष, रोग दूर हो जाते हैं। आइए जानते हैं शिव जी को जल चढ़ाने के नियमों के बारे में। जल चढ़ाने का पात्र। शास्त्रों में बताया गया है कि शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए तांबे, कांसे या चांदी के पात्र सबसे अच्छे माने जाते हैं। वहीं दूध चढ़ाने के लिए पीतल या चांदी के बर्तन का प्रयोग करें। सही दिशा। शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय साधक को उत्तर दिशा की ओर मुख करना चाहिए। मान्यता है कि इस दिशा में मुख करके जल अभिषेक करने पर माता पार्वती और शिवजी दोनों का आशीर्वाद मिलता है। कैसे चढ़ाएं जल? भोलेनाथ को जल अर्पित करते समय जल की एक पतली धारा बनाकर मंत्र जाप करते हुए जल चढ़ाएं। शिवलिंग पर कभी खड़े होकर जल नहीं चढ़ाना चाहिए, इसे भोलेनाथ स्वीकार नहीं करते। बैठकर और शांत मन से जल अभिषेक करें। इस चीज़ का ना करें उपयोग। शिव शंभू की पूजा में शंख वर्जित है। ऐसे में शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए शंख का इस्तेमाल ना करें। शिव पुराण के अनुसार शिवजी में शिवजी ने शंखचूड़ नाम के दैत्य का वध किया था। ऐसा माना जाता है कि शंख उसी दैत्य की हड्डियों से बने होते हैं, इसीलिए शिवलिंग पर शंख से जल अभिषेक नहीं चढ़ाना चाहिए। राशि अनुसार करें जल अभिषेक। मेष राशि, गंगा जल से शिवजी का जलाभिषेक करने पर सर्व कार्य सिद्ध होंगे। वृषभ राशि, धन प्राप्ति के लिए जल में अक्षत मिलाकर शिवलिंग का जलाभिषेक करें। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों को गन्ने के रस से शिवजी का अभिषेक करने पर सौभाग्य में वृद्धि होती है। कर्क राशि, शक्कर मिश्रित दूध से अभिषेक करने पर संतान सुख प्राप्त होता है। सिंह राशि, जल में गुलाब का फूल डालकर अभिषेक करने से आरोग्य का वरदान मिलता है। कन्या राशि, शत्रु बाधा से मुक्ति के लिए शिवजी पर गन्ने का रस चढ़ाएं। तुला राशि, पंचामृत से भोलेनाथ का अभिषेक करें, इससे आर्थिक तंगी दूर होती है। वृश्चिक राशि, ग्रह के अशुभ प्रभाव से छुटकारा पाने के लिए घी से शंकर जी का अभिषेक करें। धनु राशि, वैवाहिक जीवन में सुख शांति के लिए शहद से mahadev का जलाभिषेक करना चाहिए। मकर राशि, व्यापार या नौकरी में परेशानी आ रही है तो गंगाजल या इत्र से शिवजी को चढ़ाएं, जल्द शुभ परिणाम मिलेंगे। कुंभ राशि, जन्म मरण के चक्र से छुटकारा पाने के लिए गंगाजल से भगवान भोलेनाथ का रुद्राभिषेक करना उत्तम माना गया है। मीन राशि, दूध में भांग और गन्ने का रस मिलाकर शिवजी का जलाभिषेक करें, इससे आय के नए अवसर प्राप्त होंगे। हर हर mahadev. दोस्तों, कमेंट में ज़रूर लिखें और अगर ये जानकारी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।